तो गाइस इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग highest frequency character of string का हम लोग निकाल सकते हैं। अभी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है क्या वो बताता हूँ मैं आपको पहले। तो इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि किस तरह से हम लोग हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी एक स्ट्रिंग का निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर सपोज़ नाम है Raman, R A M A N, Raman, तो जो ए जो आ रहा है ना बार बार कितना फ्रीक्वेंसी है, मैंने कितना बार आ रहा वो, तो वो फ्रीक्वेंसी चेक करने के लिए हम लोग चेक करते हैं इस प्रोग्राम में। तो ए कितना बार आ रहा है और तो उसको बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। मान लो दो बार आ रहा है तो दो आ जाएगा हम लोगों का आंसर। सो नाउ अब हम लोग देखेंगे कि अगर सपोज़ वेबसाइट्स है, कोई वेबसाइट नेम है W E B S I T E S, जो वेबसाइट है उसमें तो ई दो बार आ रहा है और एस भी दो बार आ रहा है, तो ये सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी वाला नंबर हो गया, ये कैरेक्टर हो गया। तो ये सबसे ज़्यादा ई जो आ रहा है उसको हम लोग रिप्रेजेंट करके, मतलब दो बार आ रहा है तो हम लोग दोनों कैरेक्टर को हम लोग ले लेंगे आउटपुट में, ठीक है गाइस। तो दो आउटपुट हम लोग को दिखा देगा इस प्रोग्राम में। तो लेट्स चेक चेक करते हैं। सबसे पहले यूज़र इनपुट लेंगे, ठीक है, स्ट्रिंग का, फिर डिक्शनरी लेंगे। डिक्शनरी में क्या करता है ना, वो की एंड वैल्यू में पेयर यूज़ करता है, और वही मतलब जो भी मतलब स्ट्रिंग है उसको हम लोग डिक्ट में रखेंगे और डिक्ट को डिक्ट का आउटपुट दे देंगे, आउटपुट में दिखा देंगे, राइट। लेट्स सी, अभी चल चलते हैं। फिर स्ट्रिंग को पहले हम लोग इटरेट करते हैं, लूप लगा के फिर कंडीशन लगाएंगे। डिक्ट में कंडीशन लगाएंगे। डिक्ट में इसलिए लगाएंगे कंडीशन कि वो डिक्ट कहाँ है, वो इन आई में जा रहा है, मतलब आई जो ऑब्जेक्ट हम लोगों का बार बार इंडेक्स को चेक कर रहा है उसमें वो बार बार जाएगा, ठीक है, वैल्यू को दे देगा। तो डिक्ट ऑफ आई इंक्रीमेंट लगाएंगे, प्लस इंक्रीमेंट एंड वन। तो इससे क्या होगा कि अगर वो मैच करेगा, वो सेम कैरेक्टर उसमें मैच करेगा तो वो डिक्शनरी में उसको रख देगा, राइट। एल्स एल्स तो कुछ है ही नहीं, लास्ट में अगर नहीं मिला, अगर दो मैच नहीं किया, सेम कैरेक्टर उसको नहीं मिला उस स्ट्रिंग में, तो वो सिंपल एक ही रखे, एक ही वन ही आंसर दे देगा, राइट। तो मैक्स फ्रिक्वेंसी नाम का एक हम लोग वेरिएबल बना लेते हैं और उसमें एक मैक्स फंक्शन यूज़ करते हैं। मैक्स फंक्शन क्या करता है ना कि हम लोग को स्ट्रिंग मतलब वो डिक्शनरी में सबसे ज़्यादा कौन सा नंबर स्टोर्ड है उसको आउटपुट में लाकर दे देता है वो, ठीक है गाइस। अगर वन टू थ्री फोर है तो टोटल जाहिर सा बात है कि वो डिक्ट में मैक्स मैक्स फंक्शन लगाएंगे तो वो फोर को ही आउटपुट में देगा हम लोगों को, ठीक। फिर से चला लगाते हैं। अभी डिक्ट में हम लोग ये लूप चला रहे हैं, ठीक है। पहले हम लोग स्ट्रिंग में लूप चलाए थे, अब डिक्ट में लूप चलाएंगे और कंडीशन लगाएंगे। If dict of I equals to Okay, max function use, जो हम लोगों का वेरिएबल है वो रख देंगे। वेरिएबल में कितना हम लोगों का सबसे ज़्यादा जो वैल्यू रहेगा वो हम लोगों का पास है, तो बस प्रिंट करा देंगे, that's it. I comma I तो हम लोगों का इंडेक्स है, दैट्स इट, एंड। तो आई को ही हम लोग प्रिंट कराएंगे, क्या कि वो इंडेक्स में सबसे बड़ा वैल्यू है उसी को प्रिंट कर देगा ये, that's it. So let's see the output, let me check with this string. So <laughs> no guys, I am just writing there over there, so I have to write in that console. I'm, I'm writing that, uh, wrong place that my user in, input. See, तो ए है ना सबसे ज़्यादा बार है, दो बार है इस स्ट्रिंग में, तो ए को ये लोग मतलब आउटपुट में है आ, मीन्स आ गया यहाँ पर। तो गाइस इसी तरह हम लोग और एक एग्जांपल चेक कर लेते हैं हेलो वर्ल्ड नाम का। तो यहाँ पर भी सी सभी लेटर एक ही है यहाँ पर, तो ये क्या हुआ, एल्स कंडीशन को चला दिया। क्यों कि सारा ही लेटर एक ही है, नो कि दो बार रिपीट हुआ है कोई भी कैरेक्टर। तो इसको ही फ्रिक्वेंसी का मतलब आप क्लियर हो गया है यूजिंग प्रोग्राम में किस तरह से हम लोग आउटपुट दिखाएंगे उसको। तो गाइस यहाँ तक क्लियर है एंड थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय।